हेलो दोस्तों, सबसे पहले आप सभी को गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत हार्दिक बधाई। और कई दिनों से मैं यूट्यूब चैनल पर अपने एक्टिव नहीं रह पा रहा हूँ, रेगुलर नहीं रह पा रहा हूँ, क्योंकि मैं थोड़ा सा बीमार चल रहा हूँ, थोड़ा सा मेरी तबीयत गड़बड़ चल रही है, कोल्ड वगैरह पकड़ लिया, फीवर वगैरह है। लेकिन यूट्यूब का कुछ नए अपडेट्स आए थे जिसके बारे में आप लोगों को बताना बेहद ज़रूरी था। दो नए ऐसे अपडेट किए हैं यूट्यूब ने अपने प्लेटफॉर्म पर, जो कि आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होने वाले हैं और बहुत ही बढ़िया कमाल के अपडेट्स हैं ये दोनों। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। मैं दोनों अपडेट्स के विषय में आप लोगों को बताता हूं। सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा हिंट दे देता हूं। देखिए, जो पहला अपडेट है वो है क्रिएटर्स की अर्निंग को लेकर के। जो नया अपडेट यूट्यूब ने किया है, इससे क्रिएटर्स की अर्निंग काफ़ी हद तक बढ़ जाएगी, थोड़ा सा इन्हेंस होगी, थोड़ा सा इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। और जो दूसरा अपडेट आया है यूट्यूब के प्लेटफॉर्म में वो है copyright strike, community guideline strike को लेकर के, कि जिन लोगों को भी दिक्कत होती कि होती थी कि कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक उनके चैनल पर आ गया है, वो पैनिक हो जाते थे और ये पता नहीं चल पाता था कि हमारी वीडियो पर आखिर क्यों कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक आई है। तो अब सब कुछ आसान कर दिया है यूट्यूब ने, बहुत ही बढ़िया अपडेट लेकर के आया है यूट्यूब। तो दोस्तों चलिए वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं, बिना टाइम वेस्ट किए हुए सभी अपडेट्स के बारे में आपको ब्रीफ तरीके से बताता हूं। तो आप देख रहे हैं a1 technology, आइए कुछ नया जानते हैं। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट ये करना चाहूंगा कि वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा अगर आपको वीडियो पसंद आती है, और चैनल पर अगर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही दिए बेल आइकन को प्रेस करके उसको ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। कुछ बीमार चल रहा हूँ, कुछ तबीयत गड़बड़ है, इस वजह से रेगुलर नहीं हूँ, अन्यथा मेरे चैनल पर मैं एकदम रेगुलर तरीके से वीडियोज़ लेकर के आता हूँ, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों जो पहला अपडेट आया है वो है super thanks को लेकर के। इससे क्रिएटर्स की अर्निंग काफ़ी हद तक बढ़ जाएगी, काफ़ी हद तक इंक्रीज हो जाएगी, इनहेंस हो जाएगी। बहुत सारे क्रिएटर्स को ये फीचर मिल चुका है super thanks का। होता क्या है, देखिए सुपर चैट जिस तरीके से काम करता है, सुपर चैट का क्या सीन है कि सुपर चैट जब कोई व्यक्ति, जब कोई क्रिएटर लाइव करता है तभी जो उसके व्यूअर्स होते हैं वो उससे खुश होकर के सुपर चैट उसको प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप लाइव नहीं कर रहे हैं, आप सिंपली वीडियोस बना रहे हैं, वीडियोस अपलोड करते हैं अपने चैनल पर, that's it. तो अगर आपकी वीडियो आपके व्यूअर्स को पसंद आती है, वो आपकी वीडियो से खुश हो जाते हैं, उनको मदद मिलती है आपकी वीडियो से, तो आपको वो super thanks भेज सकते हैं। super thanks का क्या सीन है कि super thanks में भेजी जाने वाली जो राशि होती है, जो अमाउंट है, कोई भी व्यूअर मान लीजिए आपको सौ रुपये भेजता है super thanks में, तो उस सौ रुपये का सत्तर रुपये आपको मिलेगा, क्रिएटर को मिलता है जिसने वीडियो बना करके अपलोड करी है, और जो तीस रुपये है वो तीस रुपये कट जाता है, यूट्यूब के पास चला जाता है। तो ये बहुत ही बढ़िया ये अपडेट लेकर के आ गया है यूट्यूब। अभी सभी क्रिएटर्स को ये फीचर नहीं मिला है, अवेलेबल नहीं हुआ है सबके पास, लेकिन बहुत जल्द इस फीचर को सभी क्रिएटर्स को दे दिया जाएगा। तो ये पहला अपडेट था और सभी क्रिएटर्स को ये फीचर मिल जाएगा, तो काफ़ी हद तक सभी क्रिएटर्स की अर्निंग इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। चलिए बढ़ते हैं अपने दूसरे अपडेट की ओर। तो दोस्तों जो दूसरा अपडेट है वो है कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक को लेकर के, कि हमारी वीडियोस पर जब कभी कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक आ जाया करता था पहले, तो हम लोग समझ नहीं पाते थे कि आखिर ऐसा क्या हमने कर दिया, कौन सी ऐसी गलती कर दी है कि हमारे इस वीडियो पर कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक भेज दी गई है। तो उसको रिव्यू करने में, उसको अपील करने में जो पुराना प्रोसेस था काफ़ी ज़्यादा टेक्निकल था, काफ़ी ज़्यादा हेक्टिक था, जिससे सभी लोग उससे फेमिलियर नहीं थे। लेकिन जो यूट्यूब नया अपडेट लेकर के आया है, इसकी इस अपडेट की वजह से बहुत सारे लोगों की समस्या सॉल्व हो जाएगी। अब आप अपने कंटेंट को खुद ही रिव्यू कर सकते हैं कि आपके कंटेंट में कुछ ऐसा आपने कुछ ऐसी चीज़ यूज़ तो नहीं कर दी है जिससे आपकी कम्युनिटी गाइडलाइन वायलेट हो रही है। तो दोस्तों चलिए मैं आपको सब कुछ समझाता हूँ।
तो अब क्या होगा कि जैसे ही मान लीजिए कि आपकी किसी वीडियो पर आपको कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक मिलता है तो आपके सामने इस तरीके का एक इंटरफेस आ जाएगा, इस तरीके से एक सीन बना हुआ आएगा और यहाँ पर लिखा रहेगा ऊपर की ओर रिव्यू एंड इशू, ठीक है। मतलब कि आप अपनी वीडियो को पहले खुद से रिव्यू करें कि क्या वो कम्युनिटी गाइडलाइन को वायलेट कर रही है या नहीं कर रही है, ठीक है। और इसी जगह पर आपको तीन तरीके के ऑप्शंस दिखाई देंगे, ठीक है, कि यहाँ पर लिखा हुआ कि आपका कॉन्टेंट रिमूव किया गया है या नहीं किया गया है, वो आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। मोनेटाइजेशन आपके कंटेंट का ऑन है या इनएलिजिबल हो गया है वो दिखाया जाएगा। देखिए कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक आने के बाद आपका मोनेटाइजेशन वैसे ही इनएलिजिबल कर दिया जाता है, ठीक है। स्ट्राइक मिली है या नहीं मिली वो सब कुछ आपको यहाँ पर दिखाई देगा, ठीक है। उसके बाद आपको नीचे की ओर अगर आप देख पा रहे हो तो बिगिन रिव्यू का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इस बिगिन रिव्यू वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और आप जैसे ही इसको क्लिक करेंगे वैसे आप दूसरे इंटरफेस पर रीडायरेक्ट कर दिए जाएंगे। तो अब आप जैसे ही बिगिन रिव्यू पर क्लिक करते हैं तो आप इस वाले इंटरफेस पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर देखिए ऊपर साफ साफ लिखा है take a look at your content keeping policies in mind, मतलब कि जो भी कम्युनिटी गाइडलाइन की पॉलिसी है उसको आप पढ़ लीजिए, उसको अपने दिमाग में रखिए, उसको ध्यान में रखिए, उसके अकॉर्डिंग आप अपने कंटेंट पर रिव्यू करिए, कंटेंट का रिव्यू करिए कि आपने कुछ ऐसा कुछ यूज़ तो नहीं किया अपने कंटेंट में। अगर आपको लगता है कि आपने ऐसा कुछ भी नहीं यूज़ किया है, पूरी कम्युनिटी गाइडलाइन की पॉलिसी को आपने फॉलो किया है, माना है, समझा है, तो आपको क्या करना है, नीचे आपको नेक्स्ट का ऑप्शन दिख रहा है, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप एक थर्ड इंटरफेस पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। तो आप जैसे ही नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये वाला लास्ट वाला इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, do you want to appeal and have us review again, मतलब कि क्या आप अपने कंटेंट को दोबारा से रिव्यू करवाना चाहते हैं और अपील करना चाहते हैं तो आप इस वाले इंटरफेस पर काम कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शंस और नीचे की ओर दिखाई देंगे कि I don't want to appeal, मतलब कि मैं अपील नहीं करना चाहता, यानी कि आप अपील नहीं करना चाहते, इसका मतलब कि आपने कम्युनिटी गाइडलाइन को वायलेट किया है और जो स्ट्राइक आई है वो एक्चुअल है, वो सही स्ट्राइक है, ठीक है। और अगर आपको लगता है कि आपने वायलेट नहीं किया है, आपने सभी पॉलिसीज़ को फॉलो किया है, जो स्ट्राइक मिली है आपको कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक वो गलत तरीके से मिली है, मिस्टेकली मिस्टेकनली मिल गई है आपको, तो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं I want to appeal, मतलब ठीक है। और नीचे आपको एक डायलॉग बॉक्स दिख रहा होगा जहाँ पर आपको टेक्स्ट लिखना है, कुछ कुछ मैसेज यहाँ पर लिखना है कि मैंने कोई पॉलिसी को वायलेट नहीं किया है, बहुत सारे लोगों ने इस तरीके की वीडियोज़ बनाई है वगैरह वगैरह चीज़ें। इस तरीके के आपको यहाँ पर एक स्टेटमेंट लिख देना है, लिख करके आपको सिंपली यहाँ पर सबमिट पर नीचे की ओर क्लिक कर देना है। तो जो आपकी अपील है वो सबमिट हो जाएगी और फिर से यूट्यूब आपके उस कंटेंट को फिर से रिव्यू करेगा और अगर कुछ नहीं पाया जाता है इसमें कम्युनिटी गाइडलाइन की पॉलिसी के तहत तो आपके कंटेंट को फ्री कर दिया जाएगा और फिर से आपकी वीडियो को रिटर्न कर दिया जाएगा, आपको वापस भेज दिया जाएगा और कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक रिमूव कर दी जाएगी, ठीक है दोस्तों।
दोस्तों अगर आपकी वीडियो में भी कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक आ जाता है, आपके चैनल पर भी कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक आ जाती है, तो आप इस तरीके से इस प्रोसेस से अपने कंटेंट को रिव्यू कर सकते हैं और उसको अपील के लिए भेज सकते हैं। तो दोस्तों मैं वीडियो को यहीं पर एंड करना चाहूँगा। आज के बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अब आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइए कि ये दोनों अपडेट्स आपको कैसे लगे हैं। तो दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, thank you.